नमस्कार, आदाब, मैं सुशील द FIELD के सुप्रीम कोर्ट सीरीज में एक बार फिर से आपका तहे दिल से स्वागत है। आज हम सुप्रीम कोर्ट के एक उस सीरीज में बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट की वो दो जज कौन थे जिन्होंने सहारा-बिड़ला डायरी के सच को हमेशा के लिए दफन कर दिया, और वो सहारा-बिड़ला डायरी का सच क्या था। लेकिन उसके पहले आज हम सुप्रीम कोर्ट में आज क्या-क्या हुआ, किन-किन मुकदमों की सुनवाई हुई, कौन-कौन सी याचिकाएँ डाली गई, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, उसको ब-, बहुत ही संक्षेप में जानने की कोशिश करेंगे। आज सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट एम एल शर्मा, जो आरएसएस से जुड़े हुए हैं और संघ से जुड़े हुए हैं और बीजेपी से भी जुड़े हुए हैं, उन्होंने याचिका डाली कि जो अडानी कंपनी पर जिन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की, रिसर्च की, hindenburg, उनके जो ऑनर हैं नाथन एंडरसन, उनके खिलाफ भारत का गृह मंत्रालय, होम मिनिस्ट्री 420 का मुकदमा दर्ज करे, क्योंकि उन्होंने अडानी के खिलाफ जो रिसर्च तैयार किया उससे बहुत लोगों का नुकसान हुआ है। दरअसल आप समझ रहे हैं खेल क्या है, क्योंकि अडानी कंपनी के खिलाफ parliament में बहुत सवाल उठ रहे हैं, इन दिनों संसद खुला हुआ है और मीडिया के अलग-अलग जगहों पे भी थोड़े बहुत सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि इसमें लोगों का पैसा थोड़ा सा फंसा हुआ है। सरकार की कोशिश है इसको सुप्रीम कोर्ट के जरिए एक ऑर्डर निकलवा लें और फिर देश की जनता को कह दें कि भारत का न्यायालय तो कहा कि एंडरसन पे ही होना चाहिए केस, अडानी तो गड़बड़ है ही नहीं। और विपक्षी पार्टियों को भी एक जवाब मिल जाएगा कि देखिए देश के हमारी जो सत्ताधारी पार्टी है वो खुद आके कहे कि देखिए अब देश का सुप्रीम कोर्ट है अडानी को दोषी नहीं मान रहा है, एंडरसन को दोषी मान रहा है। पता नहीं जो बेंच बनेगी शायद ऐसा ही कुछ फैसला आएगा कि अडानी कोर्ट के जरिए अडानी को सर्टिफिकेट मिलेगा ईमानदारी का, एंडरसन अपराधी माने जाएँगे। और एम एल शर्मा को इसी के लिए कोर्ट में भेजा गया। अक्सर आप जस एडवोकेट एम एल शर्मा को आप पाइएगा कि हर मुद्दे में सबसे पहले पहुंचते हैं। मतलब एक तरीके से न्यायालय के अंदर कैसे घुसपैठ की जाती है और कैसे फैसले को प्रभावित किया जाता है और जनता के मतलब परसेप्शन को, धारणा को कैसे चेंज किया जा सकता है, इसके लिए हमेशा एम एल शर्मा इस्तेमाल होते रहते हैं। ये बहुत ही आश्चर्यजनक है। hindenburg का जो रिपोर्ट आया अडानी कंपनी के बारे में और अडानी कंपनी के शेयर धराशायी हुए। अडानी कंपनी में जिनके पैसे लगे हुए थे, छोटे मोटे मिडिल क्लास के लोग, लोअर मिडिल क्लास के लोग शेयर खरीदते थे, उनके बचत खाते पे असर पड़ा।
क्या सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो नहीं लेना चाहिए था, खुद से नोटिस नहीं लेना चाहिए था? तो सुप्रीम कोर्ट किस बात की नोटिस ले रहा है कि hindenburg की के जो मालिक है उसी पे एफआईआर कराने की आज का अब सुनो। इस पे तो सुप्रीम कोर्ट को खुद ही नोटिस लेके अडानी कंपनी को जांच के दायरे में, और विपक्षी पार्टियां तो डिमांड कर रही थी, कल ही डिमांड की थी कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की अध्यक्षता में अडानी कंपनी की जांच होनी चाहिए। सरकार ने एक एजेंट को अपने एडवोकेट के तौर पे भेज दिया कि आप जाइए और कहिए कि एंडरसन पे ही जो hindenburg के ऑनर है उसी पे 420 का केस कीजिए। दूसरी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में इस बात के लिए हुई कि महाराष्ट्र में सकल हिंदू समाज एक जनाक्रोश रैली निकालना चाहता है 5 फरवरी 2023 को, उसकी इजाज़त दी जाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है, आप निकालिए मुंबई हिंदू जन आक्रोश रैली, और उसकी इजाज़त दी गई। फिर सुप्रीम कोर्ट ने एक और मुद्दे को आज सुना, वो भी धर्म से जुड़ा हुआ था, मजहब से जुड़ा हुआ था। वो यह था कि कुछ लोगों ने पिटीशन लगाया था, याचिका लगाई थी कि अयोध्या राम मंदिर को अयोध्या बुद्धा मंदिर के तौर पर जाना जाए। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ खुद ही इस मामले की सुनवाई कर रहे थे। उन्होंने कहा नहीं, जो 2019 में एक बार फैसला हो गया वो हो गया और वो अयोध्या राम मंदिर ही रहेगा। तीसरी जो सुनवाई हुई, एक आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े एक नेता जो हैं, समा जो अपने आप को सामाजिक कार्यकर्ता और वकील भी, तथाकथित वकील भी अपने आप को बताते हैं, अश्वनी उपाध्याय, उन्होंने याचिका डाली थी कि धर्मांतरण बहुत तेज़ी से हो रहा है, इस पे सुनवाई की जाए। तो उस याचिका में उन्होंने एक खास आबादी के लिए, एक अल्पसंख्यक आबादी के लिए कुछ अपशब्द उसमें डाले थे अपनी याचिका में। सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस शब्द को वापस लीजिए, बाकी आपकी याचिका हम सुनवाई करेंगे। वो धर्मांतरण को भी धर्म के मुद्दे पे था। फिर सुप्रीम कोर्ट में आज चौथी जो सुनवाई हुई कि उसमें यह हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को, केंद्र सरकार को 10 दिन का अल्टीमेटम दिया है कि हमने जो सूची आपको भेजी है जजों को नियुक्त करने के लिए, वो 10 दिन के अंदर, अंदर आप ऑर्डर निकालिए। लेकिन आप समझिए कि सुप्रीम कोर्ट में आज जो सुनवाई हुई उसका जनता से कितना सरोकार है वो आप खुद समझ सकते हैं। अपनी समस्याओं को जब देखना चालू कीजिएगा, अगर आपके मुकदमे कोर्ट या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में हैं तो आज सुप्रीम कोर्ट को इस नज़र से देख लीजिए कि आज सुप्रीम कोर्ट में चार मुकदमे जो धर्म से जुड़े हुए थे वो सुनवाई हो रहे थे। जनता के मुद्दे पानी, बिजली, स्कूल, कोविड, वैक्सीन सारे आप भूल जाइए। लेकिन इस मामले में कलकत्ता हाई कोर्ट का एक आपको फैसला बताएं। कलकत्ता हाई कोर्ट ने कहा कि अगर आप कर्ज ले लेते हैं तो बैंक को कोई अधिकार नहीं है कि आपके खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी करे। तो एक ये जनता से जुड़ा हुआ एक मुद्दा था जिसको कलकत्ता हाई कोर्ट ने एड्रेस किया या उस पर सुनवाई की। चलिए अब लौटते हैं अपने विषय पे कि सहारा-बिड़ला डायरी क्या था, उसका सच क्या है। तो सहारा-बिड़ला डायरी को आप ऐसे समझ लीजिए कि सहारा-बिड़ला डायरी जब नेताओं को कंपनियां पैसा देती हैं चुनाव लड़ने के लिए, तो उस वो एक डायरी भी मेंटेन करती हैं अपने कंप्यूटर में, अपने ईमेल के ज़रिए कि किसको कितना पैसा पहुंचाया गया, किसको कितना दिया गया। सहारा-बिड़ला डायरी वही है और इसको कोर्ट में चुनौती भी दी गई। कोर्ट के दो जजों ने इस पर क्या रुख अपनाया, ये आपको बड़ा आश्चर्यजनक लगेगा, क्योंकि दोनों जज जो थे, एक चीफ जस्टिस बने जिनका नाम था जस्टिस खेहर सिंह और एक सुप्रीम कोर्ट के जज बने अरुण मिश्रा। वो दोनों ने इस पे क्या फैसला सुनाया वो भी आपको हम बताएंगे। लेकिन पहले उससे पहले आप जानिए सहारा-बिड़ला डायरी के बारे में। 2017 में जो चीफ जस्टिस थे खेहर सिंह और उसी सुप्रीम कोर्ट में एक और जज थे जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा, इन दोनों ने सहारा-बिड़ला डायरी की केस को सुना और उसको कैसे दफन किया उस सच को जो आम जनता को नहीं पता है। इसीलिए हम कहते हैं कि कंपनियां कब सुप्रीम कोर्ट के अंदर घुसपैठ करती है आम जनता को खबर ही नहीं होती, और आम जनता के हाथ में फिर क्या मिलता है, कुछ भी नहीं। तो सहारा-बिड़ला डायरी को चलिए जानते हैं कि ये डायरी क्या था और इस डायरी के सच क्या थे। इस आगे बात करने से पहले दोनों जजों के बारे में एक चीज़ मैं बता दूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फरवरी 2017 में उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे खेहर सिंह, उनके बारे में क्या कहा था वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। उन्होंने कहा कि त्वरित निर्णयों की प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सराहना की और कहा कि वह चाहते हैं कि खेहर अपने अवकाश प्राप्ति के बचे हुए छः महीने के बाद भी भारत के मुख्य न्यायाधीश बने रहे। लेकिन खेहर ने प्रधानमंत्री को आश्वासन दिया कि हम अपनी सीमाओं के अंदर बने रहेंगे। और उसके बाद खेहर के पद पर रहते हुए सरकार ने चीफ जस्टिस खेहर सिंह के ने जो भी प्रस्ताव भेजा जजों को बनाने का, वो सब एक से एक के बाद एक मोदी सरकार ने मंजूर करना शुरू कर दिया। दूसरे जज जो अरुण कुमार मिश्रा थे, जो अब रिटायर हो गए हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष भी हैं, जिनको संसद से एक अलग कानून के ज़रिए बनाया गया है, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के बारे में कहा था, बहुत जीनियस है, विश्व स्तर पर सोचते हैं, स्थानीय स्तर पर काम करते हैं। तो ये हम बता रहे हैं कि सत्ता और जजों का संबंध आपस में कैसा रहा है, वो ज़रा समझ लीजिए, तब आपको पता चलेगा कि क्या जज हमारे संविधान में जो उनको जिम्मेदारियां दी गई है, क्या वो सही से निभा रहे हैं या अपने वक्त में उन्होंने सही से निभाया या नहीं, या आज के वक्त में भी जो जज हैं वो कैसे जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं, या अपने फैसलों के ज़रिए अप, अपनी सुनवाई के दौरान क्या सरकार पे कोई दबाव बनाते हैं, फिर सरकार इन पर दबाव बनाती है, जाकर एक जगह एक समझौता होता है। जैसे मैंने बताया ना कि अभी सुप्रीम कोर्ट के आज ही जो सुनवाई उसमें सरकार को कहा गया कि 10 दिन के अंदर आप वो कीजिए, नहीं तो हम जुडिशियल ऑर्डर, न्यायिक आदेश निकाल देंगे। तो एक तरह का दबाव और समझौता दोनों सत्ता और सुप्रीम कोर्ट के बीच हमेशा आपको देखने को मिलेगा। खैर, सहारा-बिड़ला डायरी को आप ऐसे समझिए, अक्टूबर 2013 में मनमोहन सिंह की सरकार थी। Income tax department Birla group of companies के दिल्ली के दफ्तर पर छापा मारती है और छापे में कई डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज मिलते हैं, ईमेल मिलता है, डायरी भी मिलता है। उस डायरी में किन नेताओं को कितने पैसे कब दिए गए वो सारे दर्ज होते हैं। उसको कोड वर्ड में जिन नेताओं को पैसे दिए गए उनका कुछ कोड रखा जाता है। ये छापे खुद इनकम टैक्स मार रहा था। जो आज आप देख रहे हैं कि इनकम टैक्स सभी जगह छापे मारती है, ईडी छापे मारती है, मन मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज करती है। ये उस वक्त का मनी लॉन्ड्रिंग है 2013 से पहले का, और 2013 में इनकम टैक्स छापा मारती है, उसको दस्तावेज मिलते हैं और तमाम उन नेताओं के नाम उस फहरिस्त में शामिल होते हैं, जिसमें उस इस कंपनी ने पर्यावरण में जो उसके प्रोजेक्ट लटके हुए थे या कोयला का धंधा करने वाली कंपनी जो थी बिरला ग्रुप, वो बाहर से कोयला मंगाती थी, उसके जांच कई एजेंसियों में लटके पड़े थे। तो उससे अपने आप को छुटकारा पाने के लिए बिरला ग्रुप ऑफ कंपनी सबको पैसा दे रही थी, नेताओं को जो सत्ता में आने वाले थे, जो सत्ता से जाने वाले थे। छापा मारती है।
उस छापे में 25 करोड़ रुपया नकद भी मिलता है इनकम टैक्स को। जब इनकम टैक्स बिरला ग्रुप के जो डीजीएम अकाउंट अकाउंट सेक्शन के जो डायरेक्टर जनरल मैनेजर थे, उनसे पूछती है आनंद सक्सेना से, जो इन पैसों के इंचार्ज थे, ये पैसे क्या हैं? तो वो कहते हैं कि हवाला के ज़रिए हम एक दिन सप्ताह में एक दिन छोड़कर पचास लाख से एक करोड़ तक का नकद हम नेताओं के यहाँ भिजवाते थे। अब उसी ग्रुप में, ग्रुप जो प्रेसिडेंट थे शुभेंदु अमिताभ का नाम सक्सेना लेते हैं, कहते हैं इनके कहने पे हम भिजवा देते थे। अब जो नगद उसमें पर्यावरण मंत्रालय उस समय आपको याद होगा कि 2014 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक टैक्स का ज़िक्र किया था, जयंती टैक्स। इसी छापे में वो नाम दर्ज था प्रोजेक्ट जे, मतलब प्रोजेक्ट जयंती नटराजन। इस ग्रुप के, इस कंपनी के कई काम लटके थे पर्यावरण मंत्रालय में, उसको पास कराने के लिए पैसे साढ़े सात करोड़ रुपए लगभग दिए गए थे। और प्रधानमंत्री इस, इसी जयंती टैक्स का नाम वो चुनाव के दौरान रैलियों में उन्होंने लिया था। और जो माहौल बना था कि कांग्रेस में सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार है। और प्रधानमंत्री उसके बाद यहाँ तक कहने से नहीं हिचके कि प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह रेन कोट पहनते हैं, मतलब बारिश होती है लेकिन वो भीगते नहीं है। कहने का मतलब था वो भ्रष्टाचार उनके आस आसपास तो भ्रष्टाचार है लेकिन वो खुद इससे बचे रहते हैं, एक कमेंट था। अब ये अलग बात है कि रेन कोट कितनी लंबी किसकी रही वो अब समय बताएगा, या आपको हम बताते चलेंगे कि कैसे कैसे रेन कोट का साइज बढ़ते गया। हर कोई रेन कोट पहना है, चाहे वो कोई भी आप प्रधानमंत्री ले लीजिए, हर कोई। जब एक आवारा पूंजी जब हमारे यहाँ आई उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, खुली अर्थव्यवस्था जब आई, तो जमकर पैसे सारे राजनेताओं ने कमाया। आप किसी का भी एक का नाम ले लीजिए, कोई भी नाम आप इससे अलग नहीं कर करेंगे। चाहे भारत के दक्षिण से नाम ले लीजिए, पूरब से नाम ले लीजिए, पश्चिम से नाम ले लीजिए, उत्तर से, सबने खूब पैसे बनाए। इसी बिरला के दस्तावेज में जो इन बिरला ग्रुप के जो प्रेसिडेंट हैं शुभेंदु अमिताभ, इनके ईमेल से एक नाम मिला। उन ईमेल में नाम था गुजरात सीएम 25 करोड़ और 12 का भुगतान किया गया, बाकी अभी बाकी है, बाकी देना बाकी। वो इसमें उनके ईमेल में एक एंट्री थी। जब उनसे पूछा गया कि ये क्या है, तो उनका जवाब था कि ये गुजरात सीएम का मतलब है गुजरात अल्कलीज एंड केमिकल्स। जब उनसे पूछा गया क्या किसी और जगह पे उन्होंने गुजरात अल्कलीज एंड केमिकल्स को गुजरात सीएम के तौर पे आपने दर्ज किया है, तो उसका जवाब वो नहीं दे पाए। और आयकर विभाग ने, इनकम टैक्स ने जो इस छापे के बाद निष्कर्ष निकाला, वो ये कहा कि शुभेंदु अमिताभ द्वारा दी गई यह सफाई कोई भी जानकारी यकीन करने लायक नहीं है, खुद इनकम टैक्स कह रहा है। लेकिन आश्चर्य की बात है कि जब ये छापे पड़े, जब कोई कागज बरामद हुआ, और 2014 में तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसी बात पर आए थे कि हम काला धन लाएंगे, हम विदेशों में जो पैसा है वो सब निकालेंगे। मनमोहन सिंह ने तो कोई कार्रवाई इस इनकम टैक्स के रिपोर्ट पे नहीं किया, नरेंद्र मोदी ने भी इस पे कोई कार्रवाई नहीं किया। मतलब दोनों खामोश रहे। क्या तो क्या बिरला की ये जो डायरी मिली या बिरला के जो दस्तावेज मिले पैसा देने का, वो सही था फिर? हालांकि इसको कोर्ट में किसने याचिका लगाई इस मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में, वो भी हम आपको बताएंगे। तो ये हुआ आपका बिरला डायरी। अब दूसरा, जब नरेंद्र मोदी 2014 में आ जाते हैं, नवंबर 2014 में मोदी सरकार के आने के बाद सहारा ग्रुप की जो कुछ कंपनियां हैं उस पर इनकम टैक्स छापा मारता है। इस छापे में एक सौ सैंतीस करोड़ रुपए नकद के अलावा कंप्यूटर, कुछ दस्तावेज, कोई डायरी, कोई नोट शीट, ये तमाम चीज़ बरामद होते हैं। और बरामद दस्तावेजों से जो भुगतान हो की तारीख, तिथि और राशि जो बताई गई, वो सब इसमें दर्ज है। और ये 2013 और 14 तक मतलब बताया गया कि 115 करोड़ नकद सहारा ग्रुप ने बांटा था नेताओं को, और इसमें कोई पार्टी का नेता ऐसा नहीं था जिसके पास पैसे नहीं गए थे। ये है सहारा डायरी। दो महीने के अंदर सबको पैसे दिए गए थे। ये सहारा से जो दस्तावेज और कंप्यूटर के जरिए, कंप्यूटर हार्ड डिस्क में, ईमेल में जो भी जानकारी मिली, उसमें जगह का नाम भी है, उस व्यक्ति का नाम भी मिला जिसको पेमेंट किया गया, वो भुगतान जिसने किया, जो जिसने जाकर दी, उसकी भी, उसका भी नाम नोट है, और जिस व्यक्ति को सबसे ज़्यादा भुगतान किया गया उसका भी नाम था। तो जो आज के हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, उस सहारा के इस दस्तावेज में गुजरात सीएम मोदी जी कर कर लिखा गया।
और इनके नाम पर नौ किस्तों में चालीस करोड़ रुपए उस वक्त के गुजरात के चीफ मिनिस्टर के नाम एंट्री दर्ज हुई कि चालीस करोड़ रुपए नौ किस्तों में दिए गए। उसके बाद दूसरा बड़ा हिस्सा आज के मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान, इनको 10 करोड़ देने का ज़िक्र किया गया। इनका नाम भी उसमें बड़े साफ़ शब्दों में लिखा गया। तीसरा, छत्तीसगढ़ के उस वक्त के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह का नाम दर्ज है, जिनको चार करोड़ रुपए दिए गए। और दिल्ली के मुख्यमंत्री उस वक्त की, उनका भी नाम, वो कांग्रेस से थे, उनका भी नाम दर्ज है, उनको एक करोड़ रुपया दिया गया। एक और दस्तावेज़ मिला जिसमें 2010 में भी बहुत अलग अलग तरह के लोगों को, कलाकार को, गायक को इलेक्शन के दौरान कहाँ पे ले जाना है। सहारा अक्सर आप देखते होंगे कि मुलायम सिंह यादव की पार्टी, हम उसमें अमिताभ बच्चन भी जो हमारे यहाँ कोविड में मास्क पहना रहे थे और आप मोबाइल पे कह रहे थे कि आप दूर रहिए एक दूसरे से, अमिताभ बच्चन को कितने पैसे गए, ये तमाम जानकारी उसमें है। ये सारे दस्तावेज़ जब इनकम टैक्स के अधिकारियों ने जब्त किया और जब्त किया और इन दस्तावेजों पे इनकम टैक्स अधिकारियों के सिग्नेचर भी थे, लेकिन इसके बावजूद क्या वजह है कि इन दो कंपनियों पे कोई कार्रवाई नहीं होती है। नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद भी जो साफ साफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, कोई कार्रवाई नहीं होती है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो आज आपको इतना एक्टिव दिखता है कि पाँच हज़ार रुपये के लिए सिद्दीकी कप्पन पत्रकार को साल दो साल आप जेल में रखते हो, वही इनकम टैक्स खामोश रहा, कोई केस दर्ज नहीं किया इन कंपनियों पर। सीबीआई को भी उसने जाँच के लिए नहीं लिखा। ठीक है, तुमसे जाँच नहीं हो रही थी, तुमने सीबीआई को भी नहीं लिखा। ईडी भी इसमें शामिल नहीं हुआ उस वक्त। आज तो ईडी और सीबीआई और इनकम टैक्स तो जहाँ देखिए वही गाड़ियाँ दौड़ रही है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आयकर विभाग ने क्या कमेंट किया था इस डायरी के बारे में, वो भी आप सुन लीजिए। उसने कहा कि जितने भी भुगतान किए गए हैं वो साफ तौर पर प्रमाणिक है, मतलब सच है, प्रमाण के साथ है, क्योंकि ये खाते लंबे समय से चले आ रहे थे और इनकी, इन खातों की देखभाल की जा रही थी। दूसरा, जो हमें दस्तावेज मिले हैं उसमें नगद प्राप्ति सहारा की मार्केटिंग कम्युनिकेशन कंपनी, सहारा की एक मार्केटिंग कम्युनिकेशन कंपनी होती है, हर डिपार्टमेंट का होता है प्राइवेट कंपनी में, जो यही काम करती है कि किसको कितना पैसा देना है।
मैरकॉम की खाते के एंट्री से मेल खाती है। मतलब जितने भी पेमेंट किए गए, वो ऐसा नहीं था कि चलते फिरते किसी के पॉकेट में डाल दिया गया था। वो प्रॉपर एक कंपनी थी घूस देने के लिए। सहारा ने कंपनी, आपको पता ही हम लोग खूब ताली बजाते थे स्टेडियम में सहारा के टी शर्ट पहन के लोग मैच जब खेलते थे, वो यही पैसा था। इसी के ज़रिए आप समझ सकते हैं कि सत्ता कैसे खेल करती है। इसलिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने यह भी कहा कि सहारा को इस मामले में बेदाग नहीं कहा जा सकता है। फिर सहारा ग्रुप ऑफ कंपनी छापा पड़ता है नवंबर 2014 में। इस इस डेट को आप याद रखिए कि मोदी सत्ता के आने के बाद सहारा पर छापा पड़ता है नवंबर 2014 में। फिर क्या होता है, सहारा कंपनी को यह कहकर मुक्त कर दिया जाता है कि ठीक है, आपने जो छिपाकर आमदनी रखी थी उस पर एक हज़ार करोड़ का हम जुर्माना लगाते हैं, उस पर आप टैक्स भर दीजिए, आपको हम छोड़ देते हैं। सहारा और बिरला बाहर हो गए। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कोई कार्रवाई नहीं कर सका। आखिर वो कौन था इनकम टैक्स में बैठा हुआ जो इन्वेस्टिगेशन कर रहा था? जानते हैं, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। आज वो रिलायंस कंपनी में ग्रुप ऑफ डायरेक्टर है और भारत के सबसे, नरेंद्र मोदी की सत्ता आने के बाद भारत में जो भ्रष्टाचार होता है ना, सरकारी भ्रष्टाचार, उसको देखभाल करने के लिए जो डिपार्टमेंट होता है उस, उसका नाम है भारतीय सतर्कता आयोग। उसके वो डायरेक्टर बनाए जाते हैं। वो भी हम आपको, उनका नाम है के वी चौधरी। और आपके हमारे इनकम टैक्स के केसे, केस एक औसतन हमने अनुमान लगाया है कि हमारे आपके मनी लॉन्ड्रिंग के केसेज जो पाँच हज़ार रुपया हमको कोई खाते में भेज दे, उसकी जांच जब करनी चालू चालू करे सरकार, तो पंद्रह से बीस साल तो आप उसमें कोर्ट में घिसते रहते हैं, फाइनल नहीं होगा। लेकिन सहारा का आप देखिए, मतलब कंपनियों के लिए एक सेटलमेंट कमीशन सरकार की तरफ से होता है कि आप वहाँ जाके सेटलमेंट कर लीजिए और उसका जो फैसला होगा वो उच मा, वो माना जाएगा सरकारी तौर पे सेटलमेंट कमीशन। उसी नवंबर में दो साल बाद 2016 को फैसला देता है कि आपको हम इस आरोप से मुक्त करते हैं कि आपने कोई मनी लॉन्ड्रिंग किया, आपने कोई टैक्स छुपाया है। और आपको मैं बताऊं कि ये जो सेटलमेंट कमीशन में तीन लोग थे, दो लोगों ने ही फैसला कर लिया, तीसरे को सरकार ने उसी वक्त स्थानांतरण कर दिया। मतलब इस तरीके से सत्ता कंपनियों को कैसे बचाती है, आपको अभी जनवरी के महीने में बताएं, एक अलग वो स्टोरी ही है। मुकेश अंबानी की खबर आपको नहीं मिलती होगी कोई भ्रष्टाचार का इन दिनों, पता ही है आपको। सरकार खुद जनवरी के महीने में सुप्रीम कोर्ट गई, इन्होंने जो भ्रष्टाचार किए हैं मुकेश अंबानी ने, उस पर एक मुकदमा चल रहा है, उसमें सरकार जाकर खुद कही है कि दो जजों को आप हटा दीजिए, ये मुकेश अंबानी के लिए गलत सोचते हैं, मुकेश अंबानी को न्याय नहीं मिलेगा। वो हम एक अलग चैप्टर में बात करेंगे कभी, इसी जनवरी 2023 की बात कर रहे हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया, अब किस रूप में इनकार किया है वो एक अलग विषय है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आजकल आजकल की तारीख में आप जान जाइए कि सुप्रीम कोर्ट या सत्ता जो है वो मतलब इस तरीके से नहीं काम करता है जो संविधान में सोचा गया था या संविधान में जो लिखा गया है जो हम पढ़ते हैं उससे बिल्कुल दिगर अलग काम करता है। मतलब इनकार को कब इकरार मान लीजिए, इकरार को कब इनकार मान लीजिए, आप संविधान की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो किस रूप में सुप्रीम कोर्ट ने इनकार किया है उसको हम स्टडी कर रहे हैं, जो आपको हम बताएंगे। आखिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कोई कार्रवाई नहीं किया, सीबीआई ने कोई कार्रवाई नहीं किया, ईडी ने कोई कार्रवाई नहीं किया, डीआरआई ने कोई कार्रवाई नहीं किया। वजह क्या थी? वजह एक ही थी, केस की शुरुआत होती है इनकम टैक्स, पहले छापा इनकम टैक्स मारता है, इनकम टैक्स फिर उसकी जांच करता है, और जो जांच करता उस वक्त थे वो केबी चौधरी, केंद्रीय सतर्कता आयोग, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, जो 2015 में सरकार ने उनको उसका निदेशक बनाया था, केंद्रीय सतर्कता आयोग का, जो सरकारी भ्रष्टाचार की जांच करता है, वही इन उस वक्त इनकम टैक्स के इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे सहारा-बिड़ला डायरी के। सारे कागजात उन्हीं के पास थे। और केबी चौधरी जो थे वो आप देखिए कैसे इनकम टैक्स हैं। स्टॉक गुरु घोटाला हुआ था, स्टॉक गुरु घोटाले में केबी चौधरी का भी नाम शामिल है। मोदी सरकार ने जून 2015 में उनको निदेशक बना देता है। खैर, इस सरकार के स्तर पे अपना चल रहा है। कॉमन कॉज एक संस्था है जो भ्रष्टाचार के मुद्दे पे न्यायालय के अंदर, न्यायपालिका के अंदर याचिका लेकर जाती है और मामला उठाती है कि देखिए भ्रष्टाचार हुआ है या गलत हुआ है। तो उनके तरफ से जो वकील सुप्रीम कोर्ट में गए इस मुद्दे को लेकर, प्रशांत भूषण, प्रशांत भूषण ने मुद्दा उठाया। केवी चौधरी ने सहारा-बिड़ला डायरी जो के कागजात थे उसके साथ हेराफेरी की और उन्हीं को आप केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बना रहे हैं, कमिश्नर बना रहे हैं। स्टॉक गुरु घोटाले में इनका नाम है, तो आप कैसे बना रहे हैं? मुद्दा यहाँ से उठा और फिर सहारा-बिड़ला डायरी की चर्चा होने लगी। और पूरे देश में आपको मैं बताऊं 2017 में बहुत कस के, 16 और 17 में बहुत कस के इसकी चर्चा हुई थी। इसमें ये प्रशांत भूषण ने यह आरोप लगाया था कि इनकम टैक्स द्वारा इन दस्तावेजों को अपने पास दबाकर रखा गया, इन्हें सीबीआई के पास आपराधिक जांच के लिए नहीं भेजा गया। इसलिए के बी चौधरी जो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त हुए हैं, वो अपने दायित्वों का निर्वहन नहीं कर पाएंगे ईमानदारी से। यही मामला गया था। क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट में इस आवेदन पर 26 नवंबर 2016 को जस्टिस जे एस खेहर और जस्टिस अरुण मिश्रा की पीठ के द्वारा सुनवाई शुरू होती है। इस सुनवाई में जस्टिस खेहर प्रशांत भूषण से कहते हैं कि इन दस्तावेजों की को जांच के लिए जरूरी प्रमाण नहीं माना जा सकता। ये चाहते हैं कि जांच की जाए, सहारा-बिड़ला डायरी की जांच की जाए, केंद्रीय सतर्कता आयोग के बी चौधरी को की नियुक्ति पे सवाल है, इसको आप बताइए कि इसका हल क्या निकलेगा। जस्टिस खेहर कहते हैं कि इन दस्तावेजों को जांच के लिए प्रमाण नहीं माना जा सकता, अच्छा होगा कि आप बेहतर सबूत लेके आए। सबूत तो है लेकिन इससे भी बेहतर आप लेके आइए। मतलब वो क्या मैसेज करना चाह रहे थे आपको मैं बताऊं। 26 नवंबर को सुनवाई हो रही है और जस्टिस जे एस खेहर को मुख्य न्यायाधीश बनाने की फाइल सरकार के पास पड़ी हुई थी। अब आप समझ रहे हैं। प्रशांत भूषण कहते हैं कि हमें थोड़ा और वक्त दे दीजिए, बहुत मोटा पुलिंदा है, हम आपको पूरी तरह से बताएंगे कि इसमें क्या हुआ है। कहते हैं नहीं नहीं, दो दिन के अंदर आप हमें बताइए। तभी प्रशांत भूषण कमेंट भी करते हैं, कोर्ट का एक अधिकारी होने के नाते मैं कहना चाहूँगा, योर्स लॉर्ड को सीजेआई बनाए, बनाए जाने वाली फाइल सरकार के पास लंबित है, इसीलिए आप दबाव में हैं। कहने का मतलब यही था कि जस्टिस खेहर की फाइल, मुख्य न्यायाधीश बनाने की फाइल सरकार के पास थी और जस्टिस खेहर सहारा-बिड़ला डायरी के बेंच की अध्यक्षता कर रहे थे। अरुण मिश्रा साथ, जस्टिस अरुण, अरुण मिश्रा साथ थे। और ठीक 7 दिसंबर को जस्टिस खेहर को मुख्य न्यायाधीश बनाने की घोषणा केंद्र सरकार करती है, ठीक 7 दिसंबर को। उसके बाद जस्टिस खेहर इस केस से अलग हो जाते हैं और दूसरी बेंच बनाते हैं। और दूसरी बेंच की अगुवाई कौन कर रहा है यह भी आप सुन के आश्चर्य होंगे, जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा। पहले से हम बताते आ रहे हैं। मतलब जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा को, यही जज हैं जस्टिस, जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा, जो हमारे प्रधानमंत्री को खुले तौर पे कह रहे हैं कि ये जीनियस है। ये वही जज हैं जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा, जब सहारा-बिड़ला डायरी की केस की जांच कर रहे हैं और सुनवाई कर रहे हैं उस कि इसमें जांच होनी चाहिए कि नहीं, और उसी दौरान इनके भतीजे की शादी होती है ग्वालियर में, खुद जो मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान का नाम इस डायरी में आया है दस करोड़ रुपया लेने का। वो खुद इनके शादी में शिरकत करते हैं और ये उसकी सुनवाई भी कर रहे हैं। तो क्या जजों के पास कोई नैतिक अधिकार बच गया है क्या? आप जिस क्रिमिनल की सुनवाई कर रहे हैं या जिस पर आरोप है, आप उसी को अपनी पार्टी में बुलाएं, क्या ये हमारे ये हमारे संविधान की नैतिकता है या मर्यादा है कि हम जिसकी कार्रवाई कर रहे हैं उसी के साथ बैठ के खाना कर खाएं? तो आप क्या फैसला देंगे? खैर, 4 जनवरी 2017 को जस्टिस खेहर मुख्य न्यायाधीश की शपथ लेते हैं और 11 जनवरी जनवरी को सुनवाई होती है और महज एक सुनवाई में, एक ही दिन की सुनवाई हो रही है, 11 जनवरी 2017। जस्टिस अरुण मिश्रा उस बेंच की अध्यक्षता कर रहे होते हैं और वो कहते हैं कि हमने इस मामले को सुना और चूँकि यह कोई रेगुलर खाता नहीं है या ऑफिशियल अकाउंट नहीं है, सहारा का अगर मैरी कॉम का अकाउंट, कंपनी का अकाउंट है तो उससे सहारा का कैसे होगा? अरे वो सहारा कंपनी के लिए काम करता है तो सहारा का इतनी मतलब समझ शायद वो विकसित करना नहीं चाह रहे थे, क्योंकि किसी को बेदाग तो साबित करना था। केस था मनी लॉन्ड्रिंग का। जस्टिस देखिए दोनों खामोश हैं, एक जज तो अलग हो गए, जैसे ही उनको चीफ जस्टिस बनाया गया वो इससे अलग हो गए और दूसरे जज को इन्होंने उस बेंच का हेड बना दिया। और जस्टिस अरुण मिश्रा अपने फैसले में कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत ऊंचे पद पर बैठे हुए हैं, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ऊंचे पद पर, संवैधानिक पद पर बैठे हुए हैं, ये ढीले ढाले कागज के आधार पे हम उन पे कोई जांच का आदेश नहीं दे सकते। ये वही सुप्रीम कोर्ट है ना जो 2014 से पहले मंत्रियों को जेल भेज रही थी, कई केंद्रीय मंत्री जेल गए थे, आपको याद होगा कोयला घोटाले में। ये वही सुप्रीम कोर्ट है ना जो सीबीआई को तोता बोली थी। आज 2017 में इन दोनों जजों को क्या हो गया था? एक सीबीआई जांच कराने में क्या दिक्कत थी? मामला तो मनी लॉन्ड्रिंग का था और उसमें सीधे सीधे जिसका नाम आ रहा था वो आज के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम आ रहा था, उनको पैसे दिए गए हैं। मामला तो और संगीन था। तो क्या सुप्रीम कोर्ट के दोनों जज उस चेहरे को बेदाग करने की कोशिश में लगे रहे या इनकी कलम जो थे एक चेहरे की छवि को संवारने और सजाने में लगा रहा? ये बड़ा सवाल है। सुप्रीम कोर्ट पर किसी को कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जो चीज़ें हो रही हैं इन दिनों, खुद सुप्रीम कोर्ट के चार जजों ने 2018 में तो खुलकर बोला ही भले हम पर अवमानना का नोटिस आप कर देंगे, वो चार जजों ने तो खुद पर बोला कि आप पे बाहरी दबाव काम कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर बाहरी दबाव काम कर रहा है। मतलब हमारे साथ कोई अन्याय हो तो आप कहाँ जाएंगे, आप कोर्ट ही तो जाएंगे। लेकिन आज कोर्ट की हालत, सुप्रीम कोर्ट की हालत आपने पढ़ी, आपने सुन ही लिया कि आज क्या सुप्रीम कोर्ट में डिस्कशन हुआ, क्या सुनवाई हुआ, क्या फैसला हुआ। कहीं जनता के मुद्दे कहीं कोई सरोकार रख रहे हैं क्या? सहारा-बिड़ला डायरी तो जनता का पैसा था, भ्रष्ट मनी था, आवारा पूंजी जो हम कहते हैं ना, खुली अर्थव्यवस्था में आवारा पूंजी, वो सहारा-बिड़ला डायरी का आवारा पूंजी था जो नेताओं के पास पहुंचा और इन दो जजों ने उस पर पट्टी, अपने आँख पे पट्टी बांध दी। हालांकि इनको इनाम भी मिला। आपको पता ही है कि एक मुख्य न्यायाधीश बन के रिटायर किए और एक जो रिटायर किए उनके लिए मुख्य न्यायाधीश को ही छोटा कर दिया गया। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में इनको अध्यक्ष पद पर बैठा दिया गया। वहाँ पहले से चीफ जो रिटायर्ड होते थे चीफ जस्टिस उनको बैठाया जाता था, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस रिटायर्ड होते थे उनको बैठाया जाता था। लेकिन जस्टिस अरुण मिश्रा के लिए सरकार ने कहा नहीं, संसद में हम संशोधन कर देते हैं, आप ही बैठे आइए। तो हमारे और आपके मुद्दे कौन सुनेगा? बहुत बहुत शुक्रिया।